हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, कैसे हैं आप सब लोग। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Bird Dreams. अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि आपके बर्ड्स भी जल्दी से ब्रीड पर आ जाएं तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। वीडियो को पूरा देखेंगे तभी आपको पता चलेगा कि आपको करना क्या है। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा 5 इंपॉर्टेंट टिप्स जिसको फॉलो करने से आपके बर्ड्स बहुत जल्दी ब्रीड पर आ जाएंगे। तो दोस्तों शुरू करते हैं अपनी वीडियो का पहला टिप। तो पहला टिप जो है दोस्तों वो मेरा ये है कि आपको करना ये है कि 8 या 10 बर्ड लेकर एक कॉलोनी में छोड़ देने हैं। देखिए, बर्ड चाहे आपके पट्ठे हों चाहे एडल्ट हों, आपको उन्हें लेकर एक कॉलोनी में छोड़ देना है। ज़रूरी नहीं है कि कॉलोनी बड़ी ही हो, छोटी भी हो सकती है। एक छोटे केज को भी आप कॉलोनी का रूप दे सकते हैं। देखिए, कॉलोनी का मतलब ये होता है कि जिसमें 8-10 बर्ड एक साथ रहते हैं। और केजीज़ में अगर आप चाहते हैं कि केजीज़ में ब्रीड लें तो केजीज़ में थोड़ा सा टाइम लगता है और केजीज़ में पेयर लगने में टाइम लगता है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके बर्ड जल्दी से ब्रीड पर आ जाएं तो आपको 8-10 बर्ड लेकर कॉलोनी के अंदर छोड़ देने हैं। कॉलोनी में छोड़ने के बाद वो बहुत जल्दी पेयर लगा लेते हैं और जल्दी पेयर लगता है तो जल्दी ही वो बर्ड ब्रीड पर आ जाते हैं। तो आपको ये करना है कि 8-10 बर्ड लेके कॉलोनी के अंदर छोड़ने हैं। दूसरा टिप जो है वो मेरा ये है कि आपको प्राइवेसी देनी है अपने बर्ड को। आप अपने बर्ड्स को प्राइवेसी देंगे तो आपके बर्ड्स बहुत जल्दी ब्रीड पर आ जाएंगे, यकीन करें। देखिए, आपको करना ये है कि आपको अपने बर्ड्स, अगर आपने नए नए बर्ड्स पाले हैं तो आपको करना ये है कि उनके पास ज़्यादा ना जाएं। प्राइवेसी का मतलब ये नहीं है कि आप उनके पास बिल्कुल ही ना जाएं। देखिए, जाएं आप सुबह और शाम जाएं, उनका दाना पानी का ख्याल रखें, लेकिन ऐसा ना हो कि आप हर वक्त कॉलोनी या केजीज़ के ऊपर बैठे रहें और बार बार जाकर उनको चेक करें, अपने बर्ड्स को पकड़ें और देखें कि कहीं वो ब्रीड पर तो नहीं आ गए। आपको ये नहीं करना है। आपको करना ये है कि आपको अपने बर्ड्स के आसपास बहुत कम जाना है, उन्हें प्राइवेसी देनी है। जब आप अपने बर्ड्स को प्राइवेसी देंगे तो आपके बर्ड्स बहुत जल्दी ब्रीड पर आ जाएंगे। तो मेरा सेकंड और दूसरा जो टिप था वो प्राइवेसी को लेकर था। अब जो तीसरा टिप है दोस्तों वो मेरा है बैलेंस डाइट को लेकर। देखिए, आपको डाइट अपने बर्ड्स को कॉलोनी में जो आपके पॉट होते हैं ये ध्यान रखना है आपको कि आपके पॉट 24 आवर्स सीड मिक्स से भरे होने चाहिए। देखिए, आपके पॉट कभी भी खाली नहीं होने चाहिए। आपको कॉलोनी के पॉट्स जो हैं उसमें सीड मिक्स, कंगनी, बाजरा और सूरजमुखी के बीज मिक्स सीड मिलाकर 24 आवर्स तक हर वक्त आपके कॉलोनी में रखे रहने चाहिए। देखिए, बर्ड्स तभी ब्रीड करता है जब वो देखता है कि उसकी जो कॉलोनी या केजिस जो जो भी जिसमें भी वो रहता है वहाँ पर जो उसका दाना पानी है उसकी कोई कमी नहीं है। वो ये देखता है कि मेरे बच्चे और मैं भूखा नहीं रहूँगा, तभी वो ब्रीड करता है। तो आपको ये ख़ास तौर पर ख्याल रखना है कि अपनी कॉलोनी और केजीज़ में कभी भी ऐसा ना हो कि पॉट दाने से खाली हो। आपका हमेशा पॉट दाने से भरा रहना चाहिए, जिससे बर्ड्स को ये लगे कि हाँ उसके लिए दाना पानी यहाँ बहुत अच्छे से मौजूद है और वो यहाँ ब्रीड कर सकता है। चौथा जो मेरा टिप है आपके लिए दोस्तों वो ये है कि आपको सॉफ्ट फूड में गेहूं रेगुलर या एक दिन छोड़कर अपने बर्ड्स को भीगे हुए गेहूं ज़रूर खिलाने हैं। दोस्तों आप भीगे भीगे हुए गेहूं अपने बर्ड्स को खिलाएंगे तो देखिएगा कि आपके बर्ड्स बहुत जल्दी ब्रीड पर आ जाएंगे। भीगे हुए गेहूं खिलाने से फ़ायदा ये होता है कि बर्ड्स बहुत जल्दी ब्रीड पर आ जाते हैं। तो दोस्तों चौथा टिप्स मेरा ये था कि आपको अपने बर्ड को भीगे हुए गेहूं ज़रूर खिलाने हैं। भीगे हुए गेहूं खिलाएंगे तो आपके बर्ड बहुत जल्दी ब्रीड पर आ जाएंगे। तो मेरा पांचवा और आखिरी टिप है दोस्तों, आपने जहां पर भी अपनी कॉलोनी या केजेस बनाए हैं उनकी जगह को बिल्कुल हिलाना नहीं है। आपने जहां एक बार कॉलोनी और केजेस बना दिए वहीं उनको रखना है, उनकी जगह बिल्कुल नहीं बदलनी है। आप जगह बदलेंगे तो बर्ड डिस्टर्ब होते हैं और डिस्टर्ब हो जाते हैं तो उसकी वजह से वो ब्रीड नहीं करते हैं। तो आपको ध्यान ये रखना है कि आपके कॉलोनी और केजेस जहां पर भी आपने एक बार रख दिए उन्हें वहीं रखना है, दोबारा उनकी जगह को चेंज नहीं करना है। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपके बर्ड बहुत जल्दी ब्रीड पर आ जाएंगे और बहुत अच्छी ब्रीड करेंगे। तो दोस्तों ये थे मेरे पांच इंपॉर्टेंट टिप्स जो मैंने इस वीडियो में आपको बताए। अगर आप इनको फॉलो करेंगे तो आपके बर्ड बहुत जल्दी ब्रीड पर आ जाएंगे। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। वीडियो आपको कैसी लगी? वीडियो आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इजाज़त दीजिए, मुलाकात होती है अगली वीडियो में। तब तक अपना ध्यान रखिए, अपने बर्ड का ध्यान रखिए। Okay, good bye.